श्रीमान् वेङ्कटनाथार्यः कवितार्किककेसरी वेदान्ताचार्यवर्यो मे सन्निधत्तां सदा हृदि। आज हम श्री स्तुति में पंद्रवां श्लोक देखने जा रहे हैं। श्लोक इस प्रकार है। आर्तत्राणव्रतिभिरमृतासारणीलाम्बुवाहैः अम्भोजानामुषसि मिषते मिषतामन्तरङ्गैरपाङ्गैः यस्यां यस्यां दिशि विहरते देवि दृष्टिस्त्वदीया तस्यां तस्यामहमहमिकां तन्वते सम्पदोघाः। आर्तत्राणव्रतिभिः अमृतासारणीलाम्बुवाहैः अम्भोजानाम् उषसि मिषताम् अन्तरङ्गैः अपाङ्गैः यस्यां यस्यां दिशि विहरते देवी दृष्टिः त्वदीया तस्यां तस्याम् अहमहमिकां तन्वते संपदोघाः। बहुत प्रसिद्ध श्लोक है। अनेक प्रकार के प्रवचनकार इस श्लोक का उद्धरण करने भूलते नहीं हैं। और भगवती लक्ष्मी जी की दृष्टि हमें कैसे उन्नति उन्नति में पहुंचाती है, ऊंची स्थिति में पहुंचाती है। और इतना ही नहीं है, और वो जिस जिस ओर भी देखती है वो ओर कितना सुंदर बन जाता है, उसे कहने वाला ये श्लोक है। उसमें अपांगै ही अपांगेक्षण यानी उनकी तिरछी नज़र। सामान्यतः अपांग शब्द का मतलब तिरछी नज़र है। लक्ष्मी जी का लक्ष्मी जी की जो तिरछी नज़र है उस अपांगों से यह अर्थ है अपांगै ही का, परंतु उस अपांगै ही का कुछ विशेषण भी कहा गया है। वो विशेषण इस प्रकार है, आर्तत्राणव्रतिभिः अपांगैः। और वो आंख भूखा है, आर्तत्राण पीड़ितों को परित्राण करने के लिए तत्परता दिखाने वाली है वो आंख। कैसे भी आर्तत्रा आर्तों का अर्थात पीड़ित लोगों का, दुखों से पीड़ित लोगों को परित्राण करना ही उसका व्रत है। ऐसा व्रत लेके बैठी है, अर्थात व्रत की वजह से भूखी है, और ऐसी अपांगों से, तिरछी नजरों से, ये तात्पर्य आर्तत्राण व्रतिभिः अपांगैः इन दोनों शब्दों से निकलता है। और एक विशेषण है, अमृतासार नीलाम्बुवाहैः, अमृतासार नीलाम्बुवाहैः, ये कैसा है कि एक बादल जैसा है आंख। बादल काला है तो इसमें भी उनके लक्ष्मी जी के कटाक्ष भी इतना सुंदर है, अपांग भी काला है। जिस कालापन से भगवान को भी काला करने के लिए सामर्थ्य रखने वाली इन आंखों की सुषमा को अर्थात सौंदर्य को कौन वर्णन कर सकता है। उसे एक सुंदर शब्द से दे रहे हैं, प्रतिपादन कर रहे हैं। अमृत का आसार, अमृत का सार, अमृत का आसार का मतलब इधर सार ही है। अमृत आसार नीलाम्बुआ है ही, अमृत का जो भी सार है उसे अपने आंख में रखने वाली, अर्थात अपने आंख में लक्ष्मी जी अमृत आसार को रखी है। का मतलब है अमृत दृष्टि कर सकती है, अमी दृष्टि कर सकती है। अमृतासार नील अंबुआ है ही, परंतु ये कैसे है देखने में नीलांबुआह, नील काला बादल जैसा रहने वाला, परंतु दृष्टि में अमृत का आसार है, अमृत का सार है, अर्थात अमृतमय कटाक्ष है। ऐसा अमृतासार नीला अंबुआ है ही, नीला काला बादल जैसे, काला बादल जिस प्रकार वर्षा को देती है उसी प्रकार कृपा को देती देने वाली ये आंख, अर्थात कृपा से अपन को बहुत ही श्रेयस्कर स्थिति में पहुंचाने वाली ये सुंदर आंख हैं। उसे आंग अपांगई ही, क्योंकि सहस्राक्ष सहस्रपात, ऐसा भगवान जिस प्रकार सहस्राक्ष हैं उसी प्रकार लक्ष्मी जी का भी सहस्राक्षत्व है ही। इसलिए अमृतासार नीलाम्बुवा है ही अपांगई ही। और एक विशेषण दे रहे हैं, अंबोजानाम उषसि मिषताम अंतरंगैः। अंबोजानाम उषसि मिषताम अंबोजानाम, प्रातःकाल में, उषःकाल, उषःकाल में, मिषताम अर्थात जो खिलते हैं उन खिलने वाले, अर्थात प्रातःकाल खिलने वाले जो कमल हैं उनका मित्र हैं क्या ये, उनका अंतरंग क्या ये, अर्थात मित्रता को भी अंतरंग शब्द से कहते हैं, ये तो मेरा अंतरंग मित्र है ऐसा बोलते हैं ना। उसी प्रकार अंबोज उषसि मिषताम अंबोजानाम, प्रातःकाल में खिलने वाले जो कमल हैं उन कमलों के मित्रता ये शायद अपने पास रखती है, ऐसा ये आंख। उनके साथ मैत्री चाहिए तो वो भी खिला हुआ होना चाहिए, तभी तो उसके साथ मैत्री हो सकती है।
अर्थात खिला हुआ अंक है, अर्थात सदा के लिए भक्तों को रक्षण करने के लिए तत्परता को दिखाने की वजह से जो आंख खिला हुआ है और जो आंख, जो आंख अर्थात पंकजों से अर्थात कमलों से खिला हुआ कमलों से, वो भी प्रातःकाल खिलने वाले कमलों से मैत्री रखती है, ऐसे आंखों से, ऐसा मतलब है। अर्थात तीन विशेषण कहा गया है। आर्तत्राणव्रतिभिः अपांगैः अमृतासार नीलाम्बुवाहैः अपांगैः अंबोजा उषसि मिषताम अंबोजानाम अंतरंगैः अपांगैः। उन अपांगों से जिस जिस दिशाओं में आप अपनी दृष्टि को बहाती हो, अर्थात यस्याम यस्याम दिशि ते त्वदीया दृष्टि ही विहरते, आपकी दृष्टि जिस जिस दिशाओं में भी बहती हो, तस्याम तस्याम उन उन दिशाओं में संपदोगाः अहमहमिकां तन्वते, संपत्तियों का समूह एक साथ मिलकर, संपत्तियां इकट्ठा होकर वहां एक साथ गिरते हैं। और ये भी नहीं, और अहमहमिकां तन्वते, मैं ही पहले जाऊंगी, मैं ही पहले जाऊंगी, ऐसा संपत्तियां एक दूसरे से झगड़ते हुए अहमहमिकां तन्वते, अहमहमिका के साथ अर्थात विस्तृत हो जाते हैं। जिस ओर भी भगवती लक्ष्मी जी की कटाक्ष गिरती है, ये मतलब है। अर्थात इंद्र को देखती है और इंद्र को देखने के बाद इस दुनिया को देखती है, ये दुनिया और अर्थात तीनों भूर्भुवः सुवः और इंद्र और सब समृद्ध पा-, समृद्ध हो जाते हैं। अर्थात सस्य समृद्धि भी इसी प्रकार लक्ष्मी जी की कृपा कटाक्ष जिस ओर गिरता है उस ओर हो जाता है। इसीलिए भगवान <coughs> जब कृष्ण मथुरा से वृंदावन पधारने के लिए निर्णय करते हैं, वहां रमाक्रीडम अभून नृप, ऐसा वर्णन आता है भागवत जी में। जैसे रमाक्रीडम अभूत, रमा लक्ष्मी जी खेलती है जैसा वो सब संपत्तियां वहां बहने लगी और सब सस्य समृद्धि हो गई और गोच गोचार मिलने लगी। और अर्थात उसके पहले ऐसी समृद्धि नहीं थी, ऐसे अभूतपूर्व समृद्धि को वृंदावन पाई। क्योंकि भगवान विष्णु वहां पधारने वाले हैं, तो लक्ष्मी जी उसे कृपा कटाक्षित से पवित्रित कर कर विष्णु का वासस्थान करने का उचित बनाई उस क्षेत्र को। ऐसा वर्णन भागवत जी में जो मिलता है वो भी इसका प्रमाण है। अर्थात अन्वय इस प्रकार है। आर्तत्राणव्रतिभिः अपांगैः अमृतासारनीलाम्बुवाहैः अपांगैः उषसि मिषताम् अम्बोजानाम् अंतरंगैः अपांगैः यस्यां यस्यां दिशि ते त्वदीया दृष्टिः विहरते हे देवी तस्यां तस्यां संपदोगाः अहमहमिकां तन्वते। ये शब्द बहुत सुंदर है, अहमहमिका, मैं ही पहले जाऊंगी, मैं ही पहले जाऊंगी, ऐसा जो झगड़ा है उसको अहमहमिका कहते हैं। अहमहमिकया संपत्तियां, संपत्ति अनेक प्रकार की संपत्तियां, सस्य समृद्धि, <coughs> धन समृद्धि, धान्य समृद्धि, हेम समृद्धि अर्थात सुवर्ण समृद्धि, रजत समृद्धि इत्यादि अनेक प्रकार की समृद्धि, अष्टविध सिद्धियां मनुष्यों को जो मिलना है वो सब एक साथ इकट्ठा होकर मैं पहले जाऊंगी, मैं पहले जाऊंगी, ऐसा झगड़ा के साथ उस उस दिशाओं में बहते हैं। ऐसा वर्णन अति सुंदर है। लक्ष्मी जी की कृपा कटाक्ष को प्राप्त करने के लिए इस प्रकार की स्तुति और स्तुतियों का दोहराते रहना अत्यंत आवश्यक है। उस विषय में ये श्लोक बहुत ही अनिवार्य स्थान को प्राप्त करती है। आर्तत्राणव्रतिभिरमृतासारनीलाम्बुवाहैः अम्भोजानामुषसि मिषतामन्तरङ्गैरपाङ्गैः यस्यां यस्यां दिशि विहरते देवि दृष्टिस्त्वदीया तस्यां तस्यामहमहमिकां तन्वते संपदोघाः। सपत संपत्तियों का ओघाः समूहः। ये सुंदर श्लोक है, आप सब इसका लाभ उठाएं, ज़रूर इस श्लोक की आवृत्ति करें, आवृत्ति करके सब प्रकार की समृद्धियों को पाएं, ऐसा हम भागवतों से अनु अनुरोध करते हुए विरत होता हूँ। कवितार्किक सिंहाय कल्याण गुणशालिनी श्रीमते वेंकटेशाय वेदांत गुरवे नमः।